Hello everyone, welcome to study dentistry. तो आज हम लोग देखेंगे apical periodontitis sequelae of pulpitis में हमने डेंटल केरीज देखा, रिवर्सिबल पल्पाइटिस देखा, इरिवर्सिबल पल्पाइटिस देखा और उसके बाद आता है अपाइकल पेरियोडोंटाइटिस। ठीक है, सी अपाइकल मतलब एपेक्स, ठीक, अपाइकल पेरियोडोंटाइटिस। अब हम इसके क्लिनिकल फीचर्स देख लेते हैं। सबसे पहला क्लिनिकल फीचर्स क्या है, डीप केरीज प्रेजेंट होगा। ठीक है, केरीज जो होगा वो डीप होगा, मतलब कि उसने एनामल को और डेंटिन को और साथ साथ पल्प को भी इन्वॉल्व कर रखा होगा। ठीक, ये जो ये ग्रीन कलर से आप देख रहे हैं ये डेंटल केरीज है, देख रहे हैं कहाँ तक आ रहा है, इनामल, डेंटिन देन पल्प। ठीक, टीओपी प्रेजेंट होगा यानी टेंडर ऑन परकशन प्रेजेंट होगा। जब आप मिरर से टैप करेंगे टूथ पे वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली मिरर के बैक साइड से, जब माउथ मिरर के, mouth mirror I told you earlier, ठीक है, माउथ मिरर के बैक साइड से जब आप, जैसे ही आप उसे टैप करेंगे, ठीक है, तो एकदम से बहुत तेज से पेन होता है, उसे हम टीओपी या टेंडर ऑन परकशन कहते हैं, वो प्रेजेंट होगा। ठीक, स्वेलिंग एब्सेंट रहेगी। और पेन कैसा होगा, पेन का भी नेचर देख लीजिए, थ्रॉबिंग पेन होगा। ठीक है, थ्रॉबिंग का मतलब होता है रह रह के दर्द होना। जैसे पेशेंट कहता है ना कि मुझे रह रह के एकदम से दर्द होता है, है ना, दैट इज थ्रॉबिंग पेन। ठीक, अब ये टूथ का स्ट्रक्चर आप देख रहे हो इधर, दिस यू नो पल्प है, ये केरीज है, ये डेंटिन है, ये एनामल है, और ये आपका क्या है, पीडीएल स्पेस, और ये क्या है, लमाइन। लमाइना ड्यूरा क्या होती है, it is the thin cortical bone होती है जो एकदम टूथ से अल्वियोलर सॉकेट बोन में अटैच रहती है। ठीक है, ये आपके टूथ को प्रिजर्व करके रखती है। ठीक है, आप रेडियोग्राफ जब भी देखोगे तो उसमें आपको बहुत थिन लाइनिंग ऐसी दिखेगी, है ना, उसे हम क्या कहते हैं, लमाइन। जैसे टूथ है तो आप इसके साइड में देखोगे यहाँ पे एक थिन रेडियोलूसेंट सी लाइनिंग दिखेगी, है ना, इसे हम कहते हैं लमाइना ड्यूरा। ठीक है, अब रेडियोग्राफ में आपको क्या क्या दिखेगा, रेडियोग्राफ में एक तो ये जो लमाइना ड्यूरा है ये क्या हो जाएगी, इंटैक्ट हो जाएगी, है ना। जो लमाइना ड्यूरा है ये आप देख रहे हो, लमाइना ड्यूरा ये क्या होगी, एकदम इंटैक्ट हो जाएगी, मतलब एकदम चिपक जाएगी जाके इस तरह से। और जो पीडीएल स्पेस है आपका, ये पीरियोडोंटल लिगामेंट जो स्पेस है ये वाइड हो जाएगा। इसी से आप पहचानोगे कि इरिवर्सिबल पल्पाइटिस है या फिर अपाइकल पेरियोडोंटाइटिस है। ठीक है, पीडीएल स्पेस वाइड हो जाएगा, एपेक्स पे आपके इन्फ्लेमेशन रहेगा, ठीक, लमाइना ड्यूरा थिक हो जाएगी। इरिवर्सिबल पल्पाइटिस में आपको रेडियोग्राफिक फीचर्स ये सारे नहीं देखने को मिलते हैं। ठीक है, लेकिन अपाइकल पेरियोडोंटाइटिस को आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, through radiographic features. So radiographic features are very important. ठीक है, so this is all about apical periodontitis. ठीक है।